Ether extraction के ज़रिए liquid phenol, solid base and liquid neutral का सेपरेशन करने के लिए सबसे पहले मिक्सचर को सेपरेटिंग फनल में ऐड करेंगे। अब फिनॉल को डिजॉल्व करने के लिए सेपरेटिंग फनल में 20 परसेंट सोडियम हाइड्रोक्साइड का सॉल्यूशन ऐड करेंगे। अब ईथर को सेपरेटिंग फनल में ऐड करेंगे। अब सेपरेटिंग फनल पे कॉक रख के उसको बंद करेंगे और बराबर सेक करेंगे और बीच बीच में स्टॉपर को खुला करके प्रेशर को रिलीज करते रहेंगे। बराबर सेकिंग करने के बाद अब सेपरेटिंग फनल को त्रिपाई पे रखेंगे और कॉक को हटाएंगे, जिसमें थोड़ी देर के बाद दो लेयर अलग होंगे, जिसमें निचले एक्वियस लेयर में फिनॉल सोडियम हाइड्रोक्साइड में डिजॉल्व होके चला जाएगा। अब एक्वियस लेयर को बीकर में कलेक्ट करेंगे। और उसमें 50 परसेंट हाइड्रोक्लोरिक एसिड का सॉल्यूशन ऐड करेंगे। 50 परसेंट हाइड्रोक्लोरिक एसिड का सॉल्यूशन ऐड करने से लिक्विड फिनॉल ऑयली फॉर्म में मिलता है, यानी कि लिक्विड फिनॉल के ऑयली ड्रॉप्स मिलते हैं। अब इस बीकर को साइड में रखेंगे और लास्ट में सेपरेटिंग फनल का यूज़ करके फिनॉल का सेपरेशन करेंगे। सेपरेटिंग फनल में से एक्वियस पार्ट को रिमूव करेंगे और उसके साथ साथ थोड़ा ऑर्गेनिक लेयर भी जाने देंगे। अब सेपरेटिंग फनल में 50 परसेंट हाइड्रोक्लोरिक एसिड का सॉल्यूशन ऐड करेंगे, जिससे सॉलिड बेज हाइड्रोक्लोरिक एसिड में डिजॉल्व हो जाएगा और एक्वियस लेयर में चला जाएगा। अब सेपरेटिंग फनल पे कॉक रख के सेपरेटिंग फनल को बराबर सेक करेंगे और बीच बीच में स्टॉपर को खुला करके प्रेशर रिमूव करते रहेंगे।
बेज को 50% हाइड्रोक्लोरिक एसिड में डिजोल्व करने के लिए सेपरेटिंग फनेल को बराबर सेक करना ज़रूरी है। अब सेपरेटिंग फनेल को त्रिपाई पे रखेंगे और कॉक को हटाएंगे, जिससे दो लेयर अलग होंगे, जिसमें निचले वाले एक्वियस लेयर में बेज सॉल्यूबल होके चला जाएगा। अब निचले वाले एक्वियस लेयर को एक बीकर में कलेक्ट करेंगे। अब एक्वियस लेयर में 20% सोडियम हाइड्रोक्साइड का सॉल्यूशन ऐड करेंगे, जिससे बेज का रिप्रेसिपिटेशन होगा और सॉलिड बेज हमें मिलेगा। ज़्यादा 20% सोडियम हाइड्रोक्साइड का सॉल्यूशन ऐड करके बेज को कम्प्लीटली रिप्रेसिपिटेशन करेंगे और बाद में सेपरेशन करके सॉलिड फिनॉल को कलेक्ट करेंगे। अब सेपरेटिंग फनेल में बचे ईथर लेयर को एक इवोपरेटिंग डिश में कलेक्ट करेंगे, जिसमें न्यूट्रल सॉल्यूबल फॉर्म में होगा। ऑर्गेनिक लेयर को इवोपरेटिंग डिश में कलेक्ट करने के बाद उसको पहले से गर्म किए हुए पानी में रखेंगे, जिससे ईथर का इवोपरेशन होगा और लिक्विड न्यूट्रल हमें मिलेगा। यहाँ ईथर का कम्प्लीटली इवोपरेशन होने के बाद इवोपरेटिंग डिश में रेसिड्यू फॉर्म में लिक्विड न्यूट्रल बचेगा। अब लिक्विड फिनॉल को सेपरेट करने के लिए उसको सेपरेटिंग फनेल में ऐड करेंगे। फिनॉल के ऑयली ड्रॉप वाले मिक्सचर को सेपरेटिंग फनेल में ऐड करेंगे और उसको थोड़ी देर के लिए ट्रिपाई पे रखने से एक्वियस लेयर नीचे चला जाएगा और फिनॉल का ऑर्गेनिक लेयर ऊपर रहेगा। नीचे से स्टॉपर खोल के एक्वियस लेयर को रिमूव करेंगे। एक्वियस लेयर को डिस्कार्ड करने के बाद अब लिक्विड फिनॉल को एक टेस्ट ट्यूब में कलेक्ट करेंगे। अब बेस के जो प्रेसिपिटेट मिले थे उसको फिल्टर करके उसको अलग करेंगे।
यानी कि बेज का सेपरेशन करेंगे, जिससे फिल्टर पेपर पे बेज बचेगा। इस तरह Ether Extraction का यूज करके लिक्विड फिनॉल, सॉलिड बेज और लिक्विड न्यूट्रल का सेपरेशन कर सकते हैं। बाद में उसका क्वालिटेटिव एनालिसिस करेंगे।